हेलो फ्रेंड्स, आज अपन आगे अपन क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो पहला पार्ट है कि सॉलिड एक्स एफ टू में जो कैटायन पार्ट होगा उसका शेप कैसा होगा। तो पहले बात, आपको एक्स एफ सिक्स की स्ट्रक्चर नहीं पूछ रहा है, ये बात माइंड में रखनी है। सॉलिड एक्स एफ सिक्स की पूछ रहा है। तो solid F G X F six जो होता है ना, वो एक्स एफ फाइव प्लस में प्लस एफ माइनस में एग्जिस्ट करता है। अब आप बोलोगे ये कैसे पता होगा, तो पाँच सात स्पीसीज का याद रखना होता है कि सॉलिड स्टेट में वो कैसे एग्जिस्ट करती है। आगे बात समझ में, कहाँ लिखा है, एल एन के मॉड्यूल में मिल जाएंगे आपको ये सारी चीज़ें। ओके, हाँ, पी ब्लॉक में। तो अब इसकी शेप अपने को पता करनी है। इसकी शेप तो आप आसानी से पता कर लोगे, पहले पिछले क्वेश्चन में भी दिखाया था। इसमें A B five, A central atom, B side atom, lone pair कितने हैं? जिनॉन के पास में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक पॉजिटिव है मतलब ऊपर पॉजिटिव मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन चला गया, सात इलेक्ट्रॉन है। सात में से पांच इलेक्ट्रॉन को फ्लोरीन खा जाएगा, पीछे बच जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन का एक लॉन पेयर बन जाएगा। तो पांच बॉन्ड है। तो अब आप है ना एक्स एफ सिक्स की स्ट्रक्चर सोचो कैसी थी, स्क्वायर बाइपिरामिडल थी। कैसी थी? जीनॉन, एक्स एफ सिक्स की स्ट्रक्चर याद होनी चाहिए। जीनॉन, फ्लोरीन, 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 और ये एक प्लेन में होते हैं। उसके बाद में एक फ्लोरीन ऊपर होता है, एक फ्लोरीन नीचे होता है। अब क्या होगा, एक फ्लोरीन को हटा करके आप उसकी जगह लोन पेयर लगा दोगे, तो ये क्या हो गया, नीचे क्या बना स्क्वायर, ऊपर क्या बनाएगा, ये पिरामिड बन जाएगा। तो स्क्वायर पिरामिडल बनेगी। एक्स एफ सिक्स की ज्योमेट्री याद थी, उसी से अपन ने बना दी। चलिए अगला बात है, आई सी एल है ना, उसका हाइड्रोलाइसिस करोगे तो क्या प्रोडक्ट बनेगा। पी ब्लॉक एनसीईआरटी की बात है, इसमें दो एटम होंगे, एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, कम है, और एक की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी। ठीक है, तो कम वाला बनाएगा एच ओ एक्स, क्या बनाएगा, एच ओ एक्स, और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी वो बनाएगा एच एक्स। तो एच एक्स कौन बनाएगा, क्लोरीन। तो क्लोरीन क्या बना देगा, एच सी एल बनाएगा। ओके, और ये आयोडीन क्या बनाएगा, ये बनाएगा एच ओ एक्स यानी एच ओ आई। ओके, आया समझ में? जैसे आपको मान दूं मैं, मैं दे दूं आई सॉरी सी एल एफ। अब इसमें अगर आपको पूछेंगे तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो बनाएगा एच एक्स यानी एच एफ, और जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो बनाएगा एच ओ एक्स।
ये दूसरा एग्जाम्पल लेकर मैंने आपको समझाया है कि हेलोजन का हाइड्रोलाइसिस कैसे करते हैं। ओके, आपको पता है इलेक्ट्रोनेगेटिव जो ऊपर होता है ना, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, तो फ्लोरीन वाले की इलेक्ट्रॉन अब डाउन द ग्रुप जाते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती जाती है, तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव वो बनाएगा एच एक्स, जो, जो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव वो बनाएगा एच ओ एक्स। आई बात समझ में? ये कंसेप्ट है। इसमें अब आपका N C R T P block पढ़ोगे ना तो आधा पेज आपका इसमें कवर हो गया इसी पॉइंट में। अगली बात क्या बोल रहा है, कंपाउंड दे के रखे अपने को, बोल रहा है X F six and X F four. अब इसका हाइड्रोलाइसिस करोगे तो अब आप पी ब्लॉक में जा कर के देखोगे एन सी आर टी में, ठीक है, तो आपको एक्स एफ सिक्स और एक्स एफ फोर का हाइड्रोलाइसिस दे रखा है तीन चीज़ों का, ठीक है। तो उसमें अगर आप देखोगे तो उनका सबसे लास्ट जो प्रोडक्ट बनता है वो एच एफ बनता है। एच एफ है ना, साथ हर स्टेप में बनता रहता है। आप reaction N C R T open करो अभी, वो रिएक्शन आपको तीनों याद रखनी है हाइड्रोलाइसिस वाली, ठीक है। अब आप देखोगे तीनों रिएक्शन में एच एफ कॉमन बन रहा है, और अगर आप एक्स एफ सिक्स का हाइड्रोलाइसिस कराओ या एक्स एफ फोर का करो, एक्स ई ओ थ्री तो बनेगा ही बनेगा। आप बोलो ये भी बनेगा, बट ये है ना सिर्फ एक्स एफ सिक्स में बनता है, अपने को दोनों में बनाना है। तो आप दोनों रिएक्शन देखो, वो याद करो, फिर देखो दोनों में कॉमन क्या है, तो ये दोनों चीज़ें दोनों में कॉमन है, तो आंसर जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके, अभी वीडियो को पॉज करो, पी ब्लॉक की एनसीईआरटी ओपन करो और हाइड्रोलाइसिस की रिएक्शन को चार बार लिख करके देखो, याद होनी चाहिए आपको, क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी होती है। आगे बढ़े, अगला वाला इनकरेक्ट मैच पूछ रहा है अपने से, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं, ये सारे जो है ना स्ट्रक्चर्स ये पी ब्लॉक में दे रखे होते हैं, हालांकि उसमें ये वो जो होती है ना बनाना बॉन्डिंग उस टाइप का है। अब यहाँ पे अपने को क्या बोला है, थ्री सेंटर्ड फोर इलेक्ट्रॉन, इसकी स्ट्रक्चर बनानी है, इसकी स्ट्रक्चर बनानी है। अगली है I two C L six की, तो I two C L six जो होता है ना कैसे बनता है, आयोडीन और आयोडीन ऐसे बनाओगे, तीन क्लोरीन है, ठीक है। तो अब आप देखोगे तीन आपके पास में क्लोरीन है, उनकी स्ट्रक्चर बनानी है आपको। तो ये वहाँ पे, अ, जैसे, अ, अपन लोग नहीं बनाते थे उस टाइप से ये फॉलो नहीं होगा। अब यहाँ पे कैसे स्ट्रक्चर बनेगी, अ, दो क्लोरीन यहाँ लगा लो, मतलब ये क्लोरीन फिक्स स्ट्रक्चर्स होती हैं, ये क्लोरीन हो गया, ये क्लोरीन हो गया, अब कितने हो गए, चार क्लोरीन हो गए, दो क्लोरीन बचे, दो क्लोरीन को ऐसे बनाना बॉन्ड से बनाते हैं। ये स्ट्रक्चर इनकी सिंपल सिंपल सी मतलब रटी रटाई होती है। तो ये है ना पूरी प्लेनर, एक प्लेन में होती है, प्लेनर स्ट्रक्चर होती है। ओके, ये याद ही करना होता है और कुछ भी नहीं है। आउट ऑफ एनसीईआरटी है, बट जेई वगैरह में आता रहता है तो मैंने क्वेश्चन शामिल किया है। तो इसका क्या होगा, ये प्लेनर होता है और इसने बोला नॉन प्लेनर। अब आप बोलोगे बनाना बॉन्ड बन रहा है भैया, तो वो तो, तो बनाना बॉन्ड नहीं है ये, ये उसी टाइप का बॉन्ड है और उसी प्लेन में होता है। अगर आप बी टू एस सिक्स का देखोगे ना बनाना बॉन्ड, तो वो नॉन प्लेनर होता है, लेकिन I two C L six देखोगे तो वो प्लेनर होता है। अगला बोल रहा है not a Lewis acid. Lewis acid क्या होता है? लुईस एसिड वो होता है जो जिसके पास में ऑक्टेट का ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो, ठीक है। तो अगर आप देखोगे C two H four, okay, hydrocarbon जो होते हैं वो आपके लुईस एसिड में नहीं आते। अगला है thallium show different oxidation state because of. देखो बोरॉन फैमिली जो होती है उसमें इनर्ट पेयर इफेक्ट आता है। इनर्ट पेयर इफेक्ट क्या होता है? पी ब्लॉक में आपके साथ डिस्कस किया था, बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। अब देखो बोरॉन फैमिली में दो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, एक प्लस वन और एक प्लस तीन, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो ऊपर वाला में प्लस तीन ऑक्सीडेशन स्टेबल ज़्यादा होती है, ऊपर जाते हैं ना तो ऊपर वालों में प्लस तीन ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल होती है। कभी कभी ऑर्डर भी आ जाता है तो मैं आपको ऑर्डर निकाल के देता हूँ। प्लस तीन ऑक्सीडेशन स्टेट का स्टेबिलिटी का ऑर्डर, इंडियम और थैलियम, ये सब प्लस तीन। एक मिनट मैं पूरा लिख देता हूँ सही से, यहाँ लिखता हूँ मैं बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। ये प्लस तीन में स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। अगर आप प्लस वन का पूछेगा तो, प्लस वन का पूछेगा तो क्या आएगा? बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला। तो जो नीचे वाले होते हैं ना उनकी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेबल होती है और ऊपर वालों की हायर वाली ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होती है। इसे बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। क्या बोलते हैं? Inert pair effect. ऐसे ही कार्बन फैमिली में भी होता है, प्लस फोर और प्लस टू स्टेबल, दो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। तो प्लस वाल प्लस फोर जो होती है ना वो ऊपर वालों की स्टेबल होती है और प्लस टू वाली जो होती है ना वो नीचे वालों की स्टेबल होती है। तो आप उन दोनों का भी एक बार कार्बन फैमिली का भी ऑर्डर लिख करके देखो, आपके लिए बहुत काम का है।
अगर अब ये क्वेश्चन अपन ने कल पढ़ा था S three B O three या बी ओ एच होल थ्राइस, इसको क्या बोला था? बोरिक एसिड। कैसा था? अपन ने कल इसके बारे में बात की थी कि ये खुद है ना H plus नहीं डोनेट करता है, ये वाटर से H plus ले करके किसी को देता है। और कितने H plus देता है? एक। तो क्या था अपन ने क्या बोला था? वीक मोनोबेसिक एसिड है। कल बात कर ली थी ये, आज क्वेश्चन भी आ गया। ओके, अगला क्वेश्चन, कार्बन का सब ऑक्साइड सी थ्री ओ टू को कार्बन सब ऑक्साइड बोलते हैं। ये कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, ओके, और ये है कार्बन सब ऑक्साइड। कैसे स्ट्रक्चर बनाते हैं इसकी? इसकी स्ट्रक्चर बनाते हैं कार्बन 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 ऐसे बनाते हैं, फिर ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन। अब मैं अगर इसकी हाइब्रिडाइजेशन पूछूँ आपसे एक्स्ट्रा में तो सब carbon S P two S P two नहीं, एस पी एस पी होंगे। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा? S P S P S P. क्यों? क्योंकि एस पी हाइब्रिडाइजेशन होता है अगर किसी के पास में एक ट्रिपल बॉन्ड या दो डबल बॉन्ड हो तो एस पी होता है। एस पी टू कब होता है? जब एक डबल बॉन्ड हो। एस पी थ्री कब होता है? जब सारे सिंगल बॉन्ड हो। ओके, ये अपन ने I U P C naming में पढ़ा था, पढ़ा था। तो यहाँ कार्बन सब ऑक्साइड की स्ट्रक्चर बना दी और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी करा दिया उसकी हाइब्रिडाइजेशन और स्ट्रक्चर का। ठीक है, C C L four is used fire extinguisher because, ठीक है, क्योंकि ये वेपर देती है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है ऑर्गेनिक का। अपने को बोला है wrong from the final product. देखो ये बेंजीन दिया है और ये कौन सा रिएजेंट है? ये है आपका फ्रीडेल क्राफ्ट का रिएजेंट। फ्रीडेल क्राफ्ट मैंने आपको पढ़ा रखी है। तो यहाँ से क्या होगा? सी एल हटेगा और सी एस थ्री होगा, फिर वो बेंजीन के ऊपर में सी एस थ्री लग जाएगा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? कितनी आसान सी रिएक्शन है। उसके बाद में एच एन ओ थ्री और H two S O four, ये तो नाइट्रेशन है, नाइट्रेशन वाली रिएक्शन है। तो ऑर्थो और पैरा में से जैसे इसने लगा रखा है, सही लगा रखा है, ऑर्थो और पैरा पे नाइट्रो ग्रुप लग जाएगा। ये कौन सी रिएक्शन है? नाइट्रेशन है, बेंजीन का या बेंजीन डेरिवेशन का नाइट्रेशन है। एन ओ टू लगता है ऑर्थो एंड पैरा पे, तो ये तो सही प्रोडक्ट है, अपने को तो गलत बताना है। अगला वाला ये क्या है? ये भी तो लेविस एसिड है, ठीक है, और ये सी एल हटेगा और ये बेंजीन के ऊपर में डायरेक्ट यहाँ क्या बनेगा? बेंजीन बनेगी और उसके ऊपर में ये सी ओ सी एस थ्री लग जाएगा। फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन है। फ्रीडेल क्राफ्ट दो टाइप की होती है, एल्काइलेशन और एसाइलेशन। तो सी एल हट करके ये लग जाएगा रिंग। उसके बाद में फिर से ये क्या है? ये नाइट्रेशन है।
पिछली बार तो ऑर्थो पैरा पे लगा था, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ग्रुप कौन था, यहाँ ग्रुप था सी एस थ्री, जो कि कैसा है, प्लस एम या प्लस एच वाला ग्रुप है। तो ये कैसा डायरेक्टिंग होता है, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होता है। इसमें देखोगे तो इसमें मल्टीपल बॉन्ड है, मल्टीपल बॉन्ड है मतलब कि ये माइनस एम वाला ग्रुप है, तो ये कहाँ पे अटैक करवाएगा, मेटा पे अटैक करवाएगा। तो ये मेटा वाला प्रोडक्ट बना है, सही बात है एकदम, ये भी सही है। उसके बाद में अगला पढ़ते हैं, इसने क्या करवाया, पहले करवाया नाइट्रेशन। तो पहले नाइट्रेशन करवाया तो बेंजीन का नाइट्रेशन करते तो क्या होगा, बेंजीन की रिंग बनाओ, उसके ऊपर में एन ओ टू लगा दो। अब ये कैसा ग्रुप है, ये है आपका, माइनस एम वाला ग्रुप, ठीक है। और आपको जब मैंने फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन बताई थी, पढ़ाई थी, तब मैंने बोला था कि एन ओ टू और कोई भी ग्रुप जिसके ऊपर माइनस एम लगा हो, माइनस एम वाला ग्रुप हो, वो फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन शो ही नहीं करेगा, तो यहाँ प्रोडक्ट बनेगा ही नहीं। रीज़न क्या हो गया कि Friedel Craft reaction minus M वाले, एम ग्रुप वाले कभी भी फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देते हैं। 2016 का एक क्वेश्चन भी आया था कि इनमें से कौन सा, अ, कंपाउंड है जो फ्रीडेल क्राफ्ट नहीं देगा, और उसका आंसर क्या था, जो माइनस एम वाला था। तो यहाँ नाइट्रोबेंजीन बनी, नाइट्रोबेंजीन के ऊपर में एन ओ टू है जो कि माइनस एम लगाएगा, और माइनस एम वाले ग्रुप फ्रीडेल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं देते हैं। आपको पता था मैंने फ्रीडेल क्राफ्ट की रिएक्शन में। और ये तो बहुत आसान सी है, बस सी ए, सी एस थ्री हटेगा और रिंग के ऊपर लग जाएगा। ओके, अगला है कि बहुत आसानी से किसमें से हेलोजन हट सकता है। तो आपको बता दूं मैं आपको, हेलोजन हट जाने के बाद में यहाँ से ब्रोमीन हटेगा और यहाँ से हाइड्रोजन हटेगा, एच बी आर के फॉर्म में हटेगा, हटेगा एच बी आर के फॉर्म में हटते ही यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे बनेगा ये बेंजीन बन गई। इसमें क्या बनेगा, प्रोडक्ट देखो आप, है ना, इसमें क्या बनेगा, आप बोलोगे भैया थर्ड वाला तो कुछ ऐसा बनता भी नहीं है। अब आप देखो, अब इन जो प्रोडक्ट बने ना, प्रोडक्ट में स्टेबल कौन सा है, आप बोलोगे भैया बेंजीन सबसे स्टेबल है क्योंकि उसमें रेजोनेंस है। तो जिसका प्रोडक्ट ज़्यादा स्टेबल होता है वो प्रोडक्ट, वो रिएक्शन बहुत फास्ट होती है और फटाफट बन जाता है, ठीक है। जैसे आप देखो, आप, उम, बायोलॉजी के क्वेश्चन लगाते हो नीट के एग्जाम में तो फटाफट बनते हैं, तो आप पहले उनको लगाते हो, है ना, ओके, क्योंकि वो स्टेबल है आपके लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है एस एन टू के बारे में। तो अपन जब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पढ़े थे तो बहुत थ्योरी पढ़े थे S N one S N two के बारे में। देखो एस एन वन रिएक्शन जो होती है ना, वो क्या होती है, एक स्टेप में, दो स्टेप में होती थी, याद करो। पहले कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता था और कार्बोकैटायन के फॉर्मेशन के बाद में उसके बाद में उसके ऊपर न्यूक्लियोफाइल अटैक करता था। जबकि एस एन टू जो होती थी वो एक स्टेप में होती थी। तो पहला तो सही बात है, एस एन टू एक स्टेप में होती है।
एस एन टू में क्या होता है, एक तरफ से आप देख रहे थे कि बी आर हटता था और दूसरी तरफ से ओ एच लगता था, लगता था, ऐसा होता था ना, एक तरह से पुराना ग्रुप हटता था और दूसरी ग्रुप दूसरी तरफ से लगता था, तो दूसरी तरफ से लगता था तो उसे बोलते थे इन्वर्जन अपन बोलते थे। ठीक है, दो चीज़ें पढ़ी थी अपन ने, एक तो रिटेंशन कि जैसा पहले रिएक्टेंट था वैसा का वैसा प्रोडक्ट बन जाए, उसे बोलते थे रिटेंशन। और एस एन टू में हमेशा इन्वर्जन ही बनता है, जबकि एस एन वन में क्या होता है, इन्वर्जन और रिटेंशन दोनों बनते हैं। लेकिन ज़्यादा पूछे कौन बनेगा तो इन्वर्जन थोड़ा सा ज़्यादा बनता है, ये भी अपन ने एक्सप्लेन किया था। ओके, अब देखो इसका ये है ना सेकेंड ऑर्डर की रिएक्शन है, तो इसका सेकेंड ऑर्डर का रिएक्शन का होने का मतलब है इसका rate of reaction alkyl halide पे भी डिपेंड करेगा, साथ में साथ में न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करेगा। जबकि एस एन वन में न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता है, ये एस एन टू के लिए है। अगर आप एस एन वन के लिए लिखोगे तो क्या होगा, आर बराबर के और आर एक्स की पावर वन, इसमें न्यूक्लियोफाइल नहीं आता है। ओके, तो न्यूक्लियोफाइल पे एस एन टू तो डिपेंड करेगा, तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। अगला क्या है, reaction proceed through carbocation intermediate, बिल्कुल नहीं, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट कौन से में बनता है, एस एन वन में बनता है। आगे अगला question, least reactive nucleophilic substitution reaction, मतलब S N one S N two में, तो ये तो आप पता है कि न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन जो होती है उसमें कौन ज़्यादा ग्रुप, आपने पढ़ा था एनसीईआरटी में एनओ टू ग्रुप लगते हैं तो उसकी रिएक्टिविटी बढ़ जाती है। ठीक है, बट यहाँ पे इतने ज़्यादा एनओ टू ग्रुप लग गए, ये अजीब ही क्वेश्चन है। ठीक है, आप सोचोगे कि फर्स्ट वाला या फिर फर्स्ट सेकंड फोर में से होगा, एनओ टू ग्रुप जिसमें कम होते हैं उसकी रिएक्टिविटी कम होती है, लेकिन थर्ड वाले में इतने एनओ टू ग्रुप लगा दिए तक अब दूसरे का अटैक करने का जगह ही नहीं मिल रहा है, तो ये सबसे कम रिएक्टिव होगी। अगला है hybridization of influence the bond length and bond enthalpy in organic compound. देखो क्या बोल रहा है, हाइब्रिडाइजेशन से क्या चेंज होती है, bond length and bond enthalpy हो सकती है। जैसे अपन बात करें, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड की बात कर रहा है, जैसे अपन बात करें कि C H two C H two, इसमें हाइब्रिडाइजेशन है S P two, C H triple bond C H S P है। अब देखो हाइब्रिडाइजेशन चेंज हुआ, ऑर्गेनिक कंपाउंड की बात कर रहे हैं, एन एच थ्री और एच टू ओ नहीं मानेंगे अपन, वो इनऑर्गेनिक होती है। तो अब इसमें देखो बॉन्ड लेंथ कम हो गई, हाइब्रिडाइजेशन चेंज होने से बॉन्ड लेंथ कम हुई कि नहीं हुई, क्यों, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड में चेंज हो गया। बॉन्ड एंथैल्पी मतलब बॉन्ड तोड़ने के लिए एनर्जी वो भी चेंज हो जाती है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, करेक्ट हो गया। बोलता है different hybridized orbitals have different S character, ये बात तो सही है।
अगर इसमें एस कैरेक्टर देखोगे तो कितना आएगा, 33%। इसमें परसेंटेज एस कैरेक्टर देखोगे तो कितना आएगा, 50%। ठीक है, so their closeness of to nucleus are different. अब एस का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस के पास में, तो जिसमें एस कैरेक्टर ज़्यादा होगा वो न्यूक्लियस के पास होगा जो, तो ये बात भी सही है। देखो आप हाइब्रिडाइजेशन चेंज होने से परसेंटेज एस कैरेक्टर चेंज होता है और जित एस कैरेक्टर न्यूक्लियस से रिलेटेड होता है, ये बात भी सही है। ओके, तो असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और असर्शन और रीज़न एक दूसरे को एक्सप्लेन भी कर रहे हैं। आप जब असर्शन पढ़ो उसके बाद में because लगाओ और दोबारा रीज़न को पढ़ो तो आपको लगेगा कि हाँ ये तो एक दूसरे, एक दूसरे के स्टेटमेंट एक दूसरे को एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो क्या आंसर दोगे, ये वाला दो। हेलो फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन जो है अपने पास में, अ, बीच में थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा था, मैं पीजी में रहता हूँ तो वहाँ पे इस साइड का, इसलिए वीडियो पॉज किया था, दोबारा स्टार्ट कर रहा हूँ मैं 255 से। 255 क्वेश्चन है, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर अपने को दे रखा है कि इसका इतना है और इसका इतना है। तो मैं आपको बता दूँ यहाँ कंसेप्ट क्या होता है। कंसेप्ट होता है सिस और ट्रांस, ठीक है, सिस और ट्रांस। मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो होता है आपका ट्रांस का ज़्यादा, ठीक है, और जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो आपका सिस का ज़्यादा होता है। ये एक कंसेप्ट है। ओके, तो अगर आप देखोगे तो हम क्या मिलेगा आपको कि ये वाला तो है आपका सिस फॉर्म, देखा दोनों ग्रुप एक साइड है तो सिस और अपोजिट है ट्रांस। अब सिस और ट्रांस में से सिस का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, सही बात है, इसने दिखाया भी है 277 है या 274 है। कंसेप्ट समझ में आया आपको, और ये बात स्टेटमेंट फर्स्ट तो करेक्ट है आपका। फिर बोलता है डायपोल मोमेंट। डायपोल मोमेंट में ऐसा होता है कि देखो दोस्तों, सिस का तो क्या होता है, डायरेक्शन इस साइड इस साइड होती है तो ऐड हो जाता है, और ट्रांस का डायरेक्शन अपोजिट होती है तो माइनस हो जाता है। तो ट्रांस का डायपोल मोमेंट जीरो के बराबर होता है ऑलमोस्ट, और इसका कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट आता है। आपको नंबर और वैल्यू से कोई मतलब नहीं है। तो स्टेटमेंट तो दोनों करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है ना, लेकिन क्या आपको, आप इसमें इतना सोच पा रहे हैं कि एक तो बॉइलिंग का ऑर्डर दे रखा है और एक डायपोल का दे रखा है, इसमें कोई रिलेशन है क्या ऐसा कुछ? तो स्टेटमेंट फर्स्ट एंड दोनों करेक्ट हैं, और, अ, देखो statement first is correct but second is false, incorrect, ये भी गलत हो गया, बोथ are correct.
बोथ आर करेक्ट, ये होगा। ओके, बढ़े आगे। चलिए अगले बात पूछ रहा है कि मोस्ट स्टेबल कौन सा होगा। आपको पता है जब ग्रुप अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो वो वाला सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, होता है। एक, एक आपकी आइसोमेरिज्म जो आती है, कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म जो आती है, उसमें, अ, आपने अलग-अलग इसके फॉर्म देखते हो और जिसमें ग्रुप अपोजिट होते हैं उस टाइम रिपल्सन मिनिमम होता है, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल तो होना चाहिए ये वाला, इसे बोलते हैं एंटी, एंटी फॉर्म बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर ये वाला ज़्यादा स्टेबल है, फर्स्ट वाला। रीजन क्या है, इन दोनों के बीच में बनेगा या तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दो अलग-अलग इस टाइप के ग्रुप होते हैं ना, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन जाती है। और ये मैंने कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म मैंने पढ़ाई भी थी उस टाइम, यही वाला एग्जाम्पल आपको बताया था। इसमें चार पाँच एग्जाम्पल ही होते हैं। यहाँ तो यहाँ पे दोनों O H O H O H group होते हैं, उस कंडीशन में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है और स्टेबल होता है। इसे बोलते हैं गॉस, गॉस फॉर्म। क्या बोलते हैं? गॉस फॉर्म, गाउचे, ठीक है। या फिर बनता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है, एक नेगेटिव बनता है एक पॉजिटिव बनता है और उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है, तो गॉसे फॉर्म ज़्यादा स्टेबल हो जाती है दो ही कंडीशन में। बाकी हमेशा एंटी वाला ज़्यादा स्टेबल होगा। ओके, यहाँ अपन ले रहे हैं cold dilute KMnO4। Cold dilute KMnO4 अगर आप लेते हो तो आपको पता है कि होता क्या है, के में ओ एच लगता है और वो भी सिस फॉर्म में, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, पढ़ाया भी थे मैंने आपको। तो ये तो अल्कोहल लगा, यहाँ पे दो ब्रोमीन ले रहे हो तो क्या लगेगा, बी वाले में क्या लगेगा, दो ब्रोमीन लगेगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगी, दो ब्रोमीन लग जाएगा। तो क्या ये डायस्टीरियोमर है, एनएंशियोमर है, स्ट्रक्चरल आइसोमर है या डिफरेंट कंपाउंड है? बिल्कुल दोनों डिफरेंट है। कोल्ड डाइल्यूट के फोर क्या लगाएगा, O H O H, NCERT में दे रखा है। B R two C C L four क्या लगाएगा, B R B R, hydrocarbon वाले चैप्टर में दे रखा है। ओके, अगला वाला क्वेश्चन है, यहाँ आपको वाटर दे रखा है और यहाँ पे भी दे रखा है वाटर, तो आपको पता है ये रिएक्शन तो एनसीईआरटी की है, आप भी पहचानते हो, C S three C double bond C C S three, जो ट्रिपल बॉन्ड है वो हटेगा और यहाँ लगेगा एक जगह एच और एक जगह लगेगा ओ एच। फिर क्या होता है, फिर इनमें होती है टोटोमेरिज्म, एनसीईआरटी की तो बात है, टोटोमेरिज्म होती है, तो ये बन जाएगा आपका C double bond O C H two C S three, ये बन गया कीटोन। आपको पता है इसे बोलते हैं ओ एच वाले को इनॉल और इसको बोलते हैं कीटो, और कीटो और इनॉल में से कीटो, अ, ज़्यादा स्टेबल होता है। बी वाली रिएक्शन देखोगे तो C S three C H two C और क्या बनेगा यहाँ ओ एच और double bond C H two. फिर इसका, इसका इसमें भी होगा टोटोमेरिज्म, टी लिख देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ क्या होगा, C H three C H two C double bond O C H three. दोनों कंपाउंड का आइसो आईयूपीसी नाम लिख करके देखो, दोनों के दोनों कंपाउंड का ये लॉन्गेस्ट चेन बनेगी, इसका नाम होगा ब्यूट टू ऑन, दोनों का नाम होगा ब्यूट टू ऑन। तो दोनों कंपाउंड एक ही है, एक ही है, ठीक है। नंबरिंग इसमें इधर से स्टार्ट करोगे, इसमें इधर से स्टार्ट करोगे, थ्री फोर, दोनों कंपाउंड एक ही है। तो ये क्या हो गए आपस में आइडेंटिकल। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं जिसमें आइसोमेरिज्म प्लस इजी रिएक्शंस को मैक्स करके आपको देते हैं। यहाँ पे इसको आप देखते ही पहचान गए कि ओजोनोलाइसिस करवाना है, तो किसका ओजोनोलाइसिस करवाए ताकि ये कंपाउंड मिल जाए। तो ओजोनोलाइसिस में मेरा डिटेल वीडियो है, आपको पता ही होगा। जब भी ओजोनोलाइसिस आता है अपने को प्रोडक्ट से वापस क्वेश्चन बनाना होता है, पर क्या करते हैं, इन दोनों के बीच में बॉन्ड लगा लेते हैं, दोनों बॉन्ड को पास पास ला करके उनको डबल बॉन्ड को ऑक्सीजन को हटा करके डबल बॉन्ड बना देते हैं, ठीक है। अब आपने क्या किया, सिंपल सा कि ऑक्सीजन हटाए और इन दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगा दोगे, लगाओगे तो एक रिंग बन जाएगी। कितने कार्बन की, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन की रिंग बनेगी, बिल्कुल। तो छः वाले तो ऑप्शन में ही नहीं हो सकते, पाँच कार्बन की रिंग बना दो, ओके। ये बना दी पाँच कार्बन की मैंने रिंग। इस वाले कार्बन को मैं ये वाला कार्बन मान लेता हूँ, चलो कोई बात नहीं, वन, ये वन बोल दिया, ये हो गया टू, ये हो गया टू, इसको थ्री बोल दिया, इसको थ्री बोल दिया, इसको फोर बोल दिया, ये बिल्कुल फोर। अब फोर के ऊपर में एक सी एच थ्री लगा हुआ है, लो चलो लगा दिया एक सी एच थ्री फोर पे, ठीक है। कौन सा, ये ग्रीन वाला, चलो समझ में आ गई बात आपको, ठीक है। फिर फोर के बाद में फाइव, ये फाइव वाला कार्बन, फाइव वाले कार्बन पे क्या है, ये फाइव वाले कार्बन पे एक सी एच थ्री है, ये वाला, ये सी एच थ्री पाँच नंबर कार्बन पर। अब आप आप बोलोगे अब पाँच और एक बीच में डबल बॉन्ड लगाना, मैंने देखो बड़ा सा ये ब्रिज बना के दिखाया तो है, दिखाया, तो ये वाला डबल बॉन्ड पाँच और एक के बीच में लगा दोगे। तो ऐसे करते हैं प्रोडक्ट से क्वेश्चन का फॉर्मेशन। ऑक्सीजन ऑक्सीजन हटाओ, जहां जहां ऑक्सीजन थे उन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगा दो। अब कौन सा ऑप्शन करेक्ट बैठ रहा होगा आपको पता है, जो दो सी एच थ्री हैं वो पास पास में है, देखो ये और ये पास पास में है, इसमें दूर दूर है, गलत, पास पास में है, बिल्कुल आसान था। ओके आगे बढ़े। बोलता है most reactive for electrophilic addition reaction. Electrophilic addition reaction के लिए रिएक्टिविटी की जब अपन ने बात की थी तो अपन बोले थे कार्बोकैटायन बनाओ, उसकी स्टेबिलिटी के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होगा। तो डबल बॉन्ड हटाओ और सब में कार्बोकैटायन बनाओ। क्या करोगे, मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और सबके कार्बोकैटायन बना के दिखाता हूँ आपको। ओके, क्या कॉपी हो गया, चलो बनाया, ये डबल बॉन्ड हटेगा, यहाँ पॉजिटिव लगेगा, डबल बॉन्ड हटेगा, यहाँ पॉजिटिव लगेगा, डबल बॉन्ड हटेगा, पॉजिटिव यहाँ लगेगा। पॉजिटिव कहाँ लगाना है, जो डबल बॉन्ड से जुड़ा है। तो भैया किनारे वाला पे भी जुड़ा हुआ है, बिल्कुल वहाँ नहीं, जहाँ हाइड्रोजन कम होते हैं वहाँ पॉजिटिव लगाते हैं, मार्कोनिकोव का रूल। अब इसमें से अगर आप देखोगे तो यहाँ फिनाइल मतलब बेंजीन की रिंग है, दो बेंजीन की रिंग है, तो ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, और जो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा कार्बोकैटायन उस वही सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा। बताया था ऐसी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में ये सारी बातें तो अपन ने की थी। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं अपन लोग, पेपर क्रोमेटोग्राफी। क्या करते हैं अपन लोग, पेट्रोलियम वगैरह का सेपरेशन करते हैं। नहीं, ये वाला होगा। पेपर क्रोमेटोग्राफी में क्या होता था, एक पतला सा पेपर होता है और उसको पानी में खड़ा करते हैं तो कैपिलरी रिएक्शन से वाटर ऊपर चढ़ता है और साथ में यहाँ पे अपन लोग मिक्सर डालते हैं, वो मिक्सर भी साथ साथ इकट्ठा ऊपर चढ़ जाता है। मैंने आपको क्रोमेटोग्राफी में समझाया था अच्छे से, चढ़ता था। तो ए का होगा आर, ए का आर एक ही ऑप्शन में है, इसीलिए ये एक ही ऑप्शन होगा। ठीक है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या होता था, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में आपको मैंने एक ट्रिक भी बताई थी। आ, कार में अल्कोहल, एसी में अल्कोहल, एसी में फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का बताया था मैंने आपको, एसी में अल्कोहल और फरारी में अल्कोहल, फरारी में पेट्रोल, फरारी में पेट्रोल। ये मैंने आपको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में ट्रिक बताई थी। क्या बताई थी, एसी में अल्कोहल और फरारी में पेट्रोल। फरारी का मतलब हो गया फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, और पेट्रोल का जो क्रूड पेट्रोलियम होता है उसका क्या होता है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से साफ करते हैं। और साथ में एसी मतलब एसीटोन और अल्कोहल का मिक्सर जो होता है उसको भी अपन लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग करते हैं। याद आया ट्रिक? ओके, आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन, ये आपको रीजन देख के पहचानना है, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन है, OMDM reaction है। आपको जब GOC to पढ़ाई थी तो आपको कैसे पहचाना, रिएजेंट देख के पहचाना OMDM। यहाँ क्या बनता था, टू डिग्री अल्कोहल बनता था, बनता था टू डिग्री अल्कोहल, और वो भी कैसा, बिना रीअरेंजमेंट के। याद करो, बिना रीअरेंजमेंट के। और कौन सी रिएक्शन होती है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ऐसे याद करना होगा। अब टू, अब यहाँ पे आप देखो, ये तो यहाँ ओ OH लग गया तो वन डिग्री बन जाएगा, और यहाँ लगेगा तो टू डिग्री बनेगा। टू डिग्री अल्कोहल बनाना है और वो भी बिना रीअरेंजमेंट के, तो ये तो इसने रीअरेंजमेंट करके थ्री डिग्री बना रखा है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। ये टू डिग्री बना रखा है और ये वन डिग्री बना रखा है, और इसने तो अल्कोहल ही नहीं बनाया है।
ठीक है, तो आंसर जाएगा आपका ये वाला। ओके, बढ़े आगे। अगला है कंपाउंड दिया अपने को, ये आपस में क्या है, इसमें देखो OH कहाँ पे था, अपनी तरफ था, और इसमें अपने से दूर है। ऐसे समझ लो एक प्लेन में एक रिंग रखी हुई है, पहले वाले कंपाउंड में OH अपने पास आ रहा है, सी डबल एच अपने से दूर जा रहा है। ओके, और अगले वाले में क्या है, OH अपने से दूर जा रहा है, सी डबल एच अपने पास आ रहा है। अब आप क्या करो, एक तरफ से एक बार इसके सामने से देखो, इधर से एक बार इसके पीछे से देखो, तो आप देखोगे तो क्या पता लगेगा, दोनों के दोनों क्या है, आइडेंटिकल है। अगर मान लो ये अभी ऐसे पड़ा है, इसको पलट करके रख दो तो क्या हो जाएगा, तो ओ एच अपने तरफ आ जाएगा और सी डबल एच पीछे चला जाएगा। इसको पलटते ही आइसोमेरिज्म में ऐसा होता है कि पलट के रखो ना, पलट के घुमा के आप उसके चारों तरफ घूम जाओ तो वो चेंज सेम नहीं होना चाहिए। अब जबकि इसमें क्या देखोगे, अगर दूसरे वाले कंपाउंड को पटक उल्टा पटक के रख दिया तो पहले ओ एच पीछे था और सी डबल एच सामने था, अब क्या होगा, पीछे वाला सामने चला जाएगा, सामने वाला पीछे चला जाएगा, तो ये आपको आइडेंटिकल मिलेंगे। कैसे मिलेंगे, आइडेंटिकल। अगला क्वेश्चन, इसमें मेजर प्रोडक्ट पूछा है, एसिड दिया है, क्या दिया है, एसिड, और साथ में दिया है हीट, क्या दिया है, हीट। एसिड और हीट देता है तो क्या होता है, एलिमिनेशन होता है। क्या होता है, ये कौन सी रिएक्शन है, एलिमिनेशन। ऐसे रिएक्शन पहचानोगे आप, देखो रिएक्शन पहचानना मेरे साथ साथ सीखो, एलिमिनेशन होगा, एलिमिनेशन होगा। अब यहाँ से क्या हटेगा आपको पता है, ओ एच, और एक जगह से हटेगा एच, एच और ओ एच हटेगा और डबल बॉन्ड आएगा, सीधी सी बात है। तो अब डबल बॉन्ड क्या कहाँ आएगा, यहाँ आ जाएगा क्योंकि यहाँ से हट रहा है। ओके, तो आंसर आएगा फर्स्ट वाला। ठीक है, क्या करेंगे, एच एंड ओ एच हटा के डबल बॉन्ड लगाएंगे। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये आ गया जिंक और हीट। जिंक और हीट को भी अपन ने एलिमिनेशन में पढ़ा था, याद करो, पढ़ा था एलिमिनेशन में। जिंक और हीट क्या करते थे, एलिमिनेशन करते थे। हेलो एक्स टू खाता था, मैंने बोला था ना, जिंक एक्स टू खाता है, एक्स टू खाता है। और कैसे खाता है, एंटी में खाता है। मतलब कि अगर आप इन दोनों ब्रोमीन को जिंक नहीं खा सकता, क्यों, क्योंकि ये दोनों एक तरफ है, सिस में है, तो सामने सामने वाले नहीं खा पाएगा, ये खाएगा अपोजिट वाले, एक इधर का एक इधर का, इन दोनों को खाएगा ये। ठीक है, एंटी डायरेक्शन वालों को।
ठीक है, जिंक क्या करता है, एक्स टू खाता है और वो भी एंटी वालों में से, तो ये दोनों सी एल और बी आर हट जाएगा और फिर क्या बनेगी, एक डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन होगा। बहुत आसान था, गलती से ये मत कर देना फर्स्ट वाला, क्योंकि ये बात तो जरूरी है, जिंक और हीट ब्रोमीन खाएगा, एक्स टू खाएगा, लेकिन एंटी डायरेक्शन में। चलो यहाँ पे आपको एक रिएक्शन दिखाई है, बी आर हटा है और बी आर की जगह क्या लगाया है, ओ सी एस थ्री। तो और इस इधर क्या हटा है, बी आर हटा है और ओ सी एस थ्री लगा है। दो रिएक्शन है, आप रिएक्शन देखते ही पता चल गए हो कि एल्किल हैलाइड है, और एल्किल हैलाइड की जो रिएक्शन होती है या तो एस एन वन होती है या एस एन टू होती है, और ऑप्शन से भी पता चल रहा है। अब एस एन वन और S N S N one और एस एन टू में से कैसे आप डिफ्रेंशिएट करते हो, या तो आप करते हो सॉल्वेंट के बेसिस पे या मैकेनिज्म पे बेसिस पे। सॉल्वेंट के बेसिस पे कैसे करते हो, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होता है तो क्या होता है आपके पास में, एस एन वन रिएक्शन होती है, होती है एस एन वन होती है या नहीं होती है, बिल्कुल होती है एस एन वन। और अब अगर आप यहाँ देखोगे ना, इसमें देखो पहले इस लेफ्ट साइड वाले देखते हैं, सेकंड को देखते हैं पहले, ठीक है। सेकंड में देखोगे ना तो पहले ब्रोमीन हटा और कार्बोकैटायन लगा, ठीक है। हटने के बाद में फिर उसका रीअरेंजमेंट हुआ है, रीअरेंजमेंट होकर के पॉजिटिव चार्ज यहाँ आया, आया, फिर यहाँ पे ओ सी एस थ्री लगा है। देखो जहाँ हटे उसी कार्बन पे लग जाए तो वो बिना रीअरेंजमेंट के होता है और उसे एस एन टू बोलते हैं। लेकिन यहाँ क्या हुआ है, देखो आप, रीअरेंजमेंट हुआ है, रीअरेंजमेंट हुआ है। अगर रीअरेंजमेंट हुआ है, बी आर हटा, पॉजिटिव यहाँ लगा, उसके बाद में पॉजिटिव यहाँ से हट करके यहाँ आया, रीअरेंजमेंट हुआ, मैकेनिज्म चली दो स्टेप में, तो वो रिएक्शन होती है एस एन वन। तो सेकंड वाली रिएक्शन तो एस एन वन है, ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता। चलिए फर्स्ट वाले को चेक करते हैं। इसने क्या किया, जहाँ से बी आर हटाया वहीं का वहीं ओ सी एस थ्री लगा दिया बिना रीअरेंजमेंट के। यहाँ क्या दिख रहा है आपको, विदाउट रीअरेंजमेंट, विदाउट रीअरेंजमेंट। और विदाउट रीअरेंजमेंट कुछ काम होता है तो मैंने आपको आई जी ओ सी टू में बताया था कि वो रिएक्शन होती है एस एन टू। तो पहली वाली एस एन टू है और दूसरी वाली एस एन वन। ये नंबर देख करके बोल रहा हूँ, पहला और दूसरा, ठीक है। बढ़े आगे। अगला क्वेश्चन है 268 number, consider the following complexes. आपको बताना है, इनकी कंडक्टेंस बतानी है। अब देखो कंडक्टेंस में पहले आपको क्या करना है, इनके कॉम्प्लेक्स बनाने। कॉम्प्लेक्स कैसे बनाते हैं, सबसे पहले लेते हैं सेंट्रल मेटल एटम, ठीक है। प्लेटिनम किसमें है, प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है। प्लस फोर प्लेटिनम में अगर होता है तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होता है। अब आपको सिक्स लिगेंड लेने पड़ेंगे। तो पहले सबसे पहले आप न्यूट्रल लिगेंड को अंदर लेते हो, तो पाँच एन एच थ्री आ गए। अब आपको जरूरत पड़ेगी एक क्लोरीन की, ठीक है। एक क्लोरीन ले लिया अंदर, तीन क्लोरीन रह जाएंगे बाहर।
ओके, तो इसमें टोटल कितने आयन बनेंगे, नंबर ऑफ आयन कितने हैं, इसमें नंबर ऑफ आयन बने चार। ओके, इसको देखोगे P T N S three कितने लोगे आप, दो, जितने हैं उतने ही ले पाएंगे, ज़्यादा कहाँ से लाएंगे। तो आपको अब है ना चार क्लोरीन काम में लेने पड़ेंगे, पूरा कम कम इसका आ, इसका जो मतलब कोटा है वो पूरा करने के लिए, कोऑर्डिनेशन नंबर पूरा करने के लिए। तो ये कितने आयन देगा, ये आयन देगा जीरो, अकेला है क्या आयन देगा, टूटेगा ही नहीं आयंस में। इसको देखोगे P T C L four N S three, तो इसमें क्या होगा, तीन एन एस थ्री काम में आएंगे, P T N S three कितने आए, तीन काम में, तो तीन क्लोरीन आपको लेने पड़ेंगे। बाहर क्लोरीन कितना रहेगा, एक क्लोरीन। अब इसको तोड़ोगे तो कितने आयन मिलेंगे, दो। तो अब आप देखो सबसे कम जो आयन मिल रहे हैं वो किस में मिल रहे हैं, बी में। तो आपको ए बी सी के अकॉर्डिंग बताना है, तो बी वाला बिल्कुल जीरो आना चाहिए, ये तो हो ही नहीं सकते। और सबसे ज़्यादा ये तो कॉम्प्लेक्स है ही नहीं, ये तो नॉर्मल है, तो कितने होंगे इसमें, दो पोटेशियम मिलेंगे, एक प्लेटिनम मिलेगा और छः क्लोरीन मिलेंगे, बहुत सारे मिलेंगे। तो ए वाला जो है ना उसकी कंडक्टेंस सबसे ज़्यादा होगी, जिसमें ज़्यादा आयन उसकी कंडक्टेंस ज़्यादा। उसके बाद सी वाले की कम मिलेगी, क्योंकि इसके कितने मिल रहे हैं, सी वाले के दो आयन मिल रहे हैं, तो सी वाले के कम, और डी वाले के थोड़े ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन ए वाले से तो कम मिलेंगे। समझ में आया बात आपको? कॉम्प्लेक्स बनाने हैं, नंबर ऑफ आयन काउंट करने हैं, जितने ज़्यादा आयंस उतनी ज़्यादा कंडक्टेंस। कंसेप्ट समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। अगला है, इसमें आपको ऑक्सीडेशन नंबर पता करनी है, बहुत आसान है ऑक्सीडेशन नंबर पता करनी। तो पोटेशियम कितना होता है, प्लस वन, कोबाल्ट की पता करनी है प्लस एक्स, ये है कार्बोनिल, ये क्या होता है, न्यूट्रल, तो फोर इंटू जीरो बराबर जीरो, बराबर जीरो क्यों, क्योंकि इसके ऊपर कोई चार्ज है, चार्ज नहीं है, एक सीओ है, सीओ न्यूट्रल होता है। अब इसको सॉल्व करोगे तो एक्स बराबर आ जाएगा माइनस वन, आ गया। बढ़ते हैं आगे। अगला टू सेवेंटी, पैरामैग्नेटिक कौन सा है, ठीक है। देखो वैसे अपने को पता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जिसके पास होते हैं वो कैसा होता है, पैरामैग्नेटिक, ठीक है। हालांकि अब इसमें अगर आप कैलकुलेट करोगे ना तो सब में सब में इन तीनों ऑप्शन में, इसमें निकल प्लस टू में है और इसमें भी निकल प्लस टू में है, इसमें निकल जीरो में है, है।
ठीक है, तो आपने से पैरामैग्नेटिक का मतलब हो गया कि यहाँ पे आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। क्या चाहिए? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो आप क्या बोल सकते हो कि भाई निकल है यहाँ तो, और यहाँ आयरन है प्लस टू में। अब आप सबका चेक नहीं कर पाओ तो देख लो, जहाँ स्ट्रांग फील्ड होगा वो डायामैग्नेटिक होगा, और जिसके पास वीक फील्ड लिगेंड होगा वो कैसा होगा? पैरामैग्नेटिक होगा। S two O weak field ligand होता है। अब ये बोल रहा है S two O is a weak field ligand, ठीक है। नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पता करना है यहाँ पे, तो एम एन कितना है? एम एन किसमें है? प्लस टू में। वीक फील्ड लिगेंड का मतलब है कि यहाँ पे पेयरिंग आपको नहीं करवानी है। मैग्नीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D five four S two, तो प्लस टू में दो इलेक्ट्रॉन फोर एस टू वाले तो चले गए, डी फाइव बचे। अब आपके पास में वीक फील्ड है तो आप वीक फील्ड को फिल करने जाओगे तो आप ऐसे फिल करोगे ना तो पेयरिंग उसकी कराओगे नहीं, तो पाँच के पाँच इलेक्ट्रॉन अनपेड रह जाएँगे। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने रहे? पाँच। ट्रांजिशन मेटल मतलब डी ब्लॉक वाला, below low spin complex possible. Low spin का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड किसके पास होता है। एक है ना ट्रिक होती है या एक कंसेप्ट होता है, वो बोलता है अगर मेटल फोर डी या फाइव डी की है, मेटल फोर डी या फाइव डी की है तो उसके साथ सारे लिगेंड स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरह बिहेव करेंगे। सारे लिगेंड, ये एक कंसेप्ट है, सारे लिगेंड स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह काम करेंगे और वो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएँगे। इसका आंसर यही है, याद रखने वाला था। क्या था कि अगर मेटल फोर डी या फाइव डी की है तो सारे लिगेंड उसके साथ में स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरह बिहेव करेंगे और लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएँगे। ओके, अगला है क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग कौन सबसे ज़्यादा करवाएगा, हाई सबसे ज़्यादा कौन करवाएगा? तो स्प्लिटिंग डिपेंड करता है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड पे। ये तीनों स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो तीनों के तीनों स्ट्रिंग क्रिस्टल फील्ड का स्प्लिटिंग करवाएँगे। आंसर जाएगा फोर्थ। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज पूछ लिए तो ये तो अपने को रटा रटाया होता है, आई बार सानिया कूल स्टाइल से, फिरोज छेड़ता है जलता है नहीं नाचता है इडियट नहीं इनसे सुनता कोई। बहुत बार मैं आपको लिखा चुका हूँ, एनसीईआरटी में लिखी है, पहले भी दो क्वेश्चन इस पर इसी करवा चुका हूँ। आई बार सानिया कूल स्टाइल से, फिरोज छेड़ता है जलता है नाचता है इडियट नहीं इनकी सुनता कोई। एनसीईआरटी खोलो, दो बार लिखो, याद हो जाएगी, एग्जाम में भी आई हुई है। High spin complex, high spin का मतलब क्या हो गया? Weak field ligand. Weak field ligand किसमें है? क्लोरीन। वीक फील्ड लिगेंड होता कौन है भाई? आपको बताया कि हेलोजन, वाटर और ऑक्सलेट, ये होते हैं वीक फील्ड लिगेंड। ओके, हाइब्रिडाइजेशन पूछा है, हाइब्रिडाइजेशन पूछा है। अगर आपके पास में वीक फील्ड लिगेंड है, कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया? छः, तो छः होंगे, सात या ये नहीं हो सकते। और वीक फील्ड लिगेंड में एस पहले आता है। ओके, पेंटाकार्बोनिल, पेंटाकार्बोनिल क्या होता है? F E C O five. इसकी स्ट्रक्चर एनसीईआरटी में भी दे रखी है आप। ट्राइगोनल बाई पिरामिडल बनेगी, कैसी बनेगी? ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ऐसा ट्राइंगल बनेगा और एक ये F E C O C O और सी ओ सी ओ, और ये मोनोमर के फॉर्म में रहता है। ये भी एग्जाम में 2018 में पूछा हुआ है। कैसा रहता है? मोनोमर के फॉर्म में। अगला है रुथेनियम कार्बोनिल। अब आप रुथेनियम कार्बोनिल कैसे पता करोगे कि इसके ऊपर इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर इसका कितना होगा? तो आपको इसका पता करना पड़ेगा इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। क्या पता करना पड़ेगा? ई ए एन रूल। ठीक है, तो आपको पहले रुथेनियम का ना एटॉमिक नंबर तो पता ही होना चाहिए, वो होता है 44। कितना होता है? 44 होता है 44। आप बोलोगे नहीं याद आ रहा भैया, तो मैंने जब पीरियोडिक टेबल बताई थी ना तब आपको सिखाया था, आई बा मतलब पूरी की पूरी पीरियोडिक टेबल अच्छे से समझाई थी आपको, याद करो समझाई थी, तो उससे आपको याद तो करना पड़ेगा। रो नहीं बताया था कि यारी जरा मौत तक रोता रहा, पड़ता रहा, आग में कूदता रहा। और ऐसे भी खड़े खड़े भी बताया था, जैसे निकल वाली फैमिली में कौन आता है? N I P D P T, नई पड़ोसन पटियाला की। तो रुथेनियम वाले में क्या होता है? F E R U O S, F E R U O S, ferrous, ऐसे ही याद रखना, फेरस, फेरस, ऐसे ही याद रख लो, ठीक है। तो ये आता है आयरन वाली फैमिली में आता है, ठीक है, और 44 पे आता है, तो इसका एटॉमिक नंबर हो गया 44। ई ए एन अपन निकालते हैं इसका, ई ए एन 44 पे आता है, तो 44 पे आता है, इसका मतलब इसका ई ए एन कितना आना चाहिए? इसका ई ए एन आना, ई एन होता क्या है पहले? Z minus oxidation state plus two into coordination number, ठीक है। ई ए एन कितना आना चाहिए? उसी के ग्रुप की नोबल गैस के बराबर। इसके नोबल गैस कौन सी होती है? इसके ग्रुप की नोबल गैस होती है जीनॉन। कौन? 56, कौन सी? जीनॉन। ओके, जेड कितना है इसका? 44। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? कार्बोनिल की ऑक्सीडेशन स्टेट 0 होती है, पहले भी बता चुका हूँ। प्लस दो इंटू कोऑर्डिनेशन नंबर को एक्स मान लेते हैं, जो अपने को निकालना है कि कितने आएंगे, 5 आएंगे, 6 आएंगे, 8 आएंगे, 4 आएंगे, जो भी। सॉल्व करो तो 56 माइनस 44 कितना बच जाएगा? 56 में से 44 कम करोगे तो बचेगा आपके पास 4 में से 6 गए 2 और 5 में से 4 गया 1 और बचा टू एक्स, एक्स बराबर छः, आया आंसर। ओके, बढ़े आगे। तो ऐसे पता करना होता है अगर अपने पास में कोई पता ना हो उसकी कोऑर्डिनेशन नंबर। डबल सॉल्ट कौन सा होता है, तो एनसीईआरटी में आपको डबल सॉल्ट दे रखे हैं, कार्नेलाइट, एलम, मोहर सॉल्ट, तो ये सारे के सारे चले जाएंगे। अब आपको इन डबल सॉल्ट के नाम भी होने चाहिए। कार्नेलाइट का फॉर्मूला मैंने आपको जब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बताया था तो ऐसे याद कराया था, के सी एल कैसे चलेगी, फिर बोला था मज़े से चलेगी, ठीक है, कैसे चलेगी, मज़े से चलेगी, छः लोगों में पानी की बोतल, ये कार्नेलाइट था। मोहर सॉल्ट का क्या नाम था, फेरस अमोनियम सॉल्ट। क्या नाम था इसका, मोहर सॉल्ट का? कहाँ लिखा हूँ मैं, यहीं लिखा लेता हूँ इसको, थोड़ा पहले छोटा कर लेता हूँ और साइड में ले जाता हूँ इसको। चलिए, तो इसका नाम होता है ferrous ammonium sulphate, Mohr salt का। फेरस का मतलब क्या हो गया, F E S O four, ठीक है। अमोनियम मतलब एन एस थ्री, अमोनियम मतलब एन एस फोर, अमो एन एस थ्री तो अमोनिया हो जाती है, अमोनियम में अमोनियम बोला मतलब N S four, ammonium sulphate, ठीक है। और एलम का क्या फॉर्मूला होता है, K two S O four, A L two S O four dot twenty four S two O. तो ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, इसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। कार्नेलाइट के लिए मैंने आपको, अ, याद करने का ट्रिक बता दिया, कैसे चलेगी, मज़े से चलेगी, छः लोगों में पानी की बोतल। मोहर सॉल्ट को अपन एफ ए एस बोलते हैं, एफ ए एस से आप फॉर्मूला लिख सकते हो, फेरस, फिर अमोनियम, फिर उसका सल्फेट सबका। ओके, यहाँ क्या पूछा आपको, कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर निकालोगे तो कितना आएगा, और ऑक्सीडेशन स्टेट भी पूछा है, ठीक है। तो आपको इसका कोऑर्डिनेशन और ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, और ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, एक क्वेश्चन आज से मैं आपके लिए छोड़ा करूँगा और उसका आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। ओके, और आंसर, आंसर आपके सामने इन चारों में से एक है पक्का, hundred and one percent. Okay, और एक ट्रिक मैं बता देता हूँ आपको, अगर प्लेटिनम प्लस टू में होगा तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा चार, और प्लेटिनम अगर प्लस फोर, फोर में होगा तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा सिक्स। तो या तो छः और चार की जोड़ी होती है प्लेटिनम के केस में हमेशा, या फिर दो और चार की जोड़ी होती है। तो यहाँ तो आपको कौन सी जोड़ी मिली, छः और चार की जोड़ी मिली, तो आंसर क्या हो गया, छः और चार। सॉल्व भी नहीं करना पड़ा, ये तो अपन को याद रख के ही चलना होता है। आपको मैंने बताया भी था जब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ाया था।
चलिए, क्या 80 क्वेश्चन हो गए? बिल्कुल हो गए। चलिए आज समाप्त करते हैं। आपके कुछ भी डाउट, सजेशन कुछ भी हो तो आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हो तो मेरे को इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो कुछ भी, और व्हाट्सएप यूज़ करते हो तो व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो, कहीं पे भी कुछ भी पूछ सकते हो। मैं आपको सबकी सब आइडिया दे देता हूँ, ठीक है। देखो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम मेरा आईडी ये है, इंस्टा और टेले। पहली बात बताऊँ मैं आपको इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिर भी आप बोलते हैं हम करते हैं, तो आप मुझे भी फॉलो कर सकते हो अगर आपका मन हो तो, और पूछ सकते हो वहाँ पे भी। दोनों आईडी सेम है, टेलीग्राम की और इंस्टाग्राम की, ओके। और व्हाट्सएप करना चाहो तो nine six eight zero three nine three zero nine zero, यहाँ पे आप अपने स्टडी रिलेटेड, इन वीडियो से रिलेटेड चीज़ें आप पूछ सकते हो, ओके।